अस्सलामुअलैकुम, welcome to Pure Cooking. इस वीडियो में मैं Eid Special Mutton Biryani की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। देख सकते हैं आप ये कितनी मज़ेदार है और साथ में है Dahi Ki Chutney. सारे टिप्स को फॉलो करके बनाएंगे तो आपकी भी बिरयानी इतनी ही मज़ेदार बनेगी।
देख सकते हैं आप ये देखने में कितनी टेस्टी है और बिल्कुल इसका लुक और फ्लेवर वैसे ही आया है जैसे आप हैदराबादी शादियों में खाते हैं या फिर बड़े-बड़े रेस्टोरेंट्स में। देखिए ये कितना परफेक्ट राइस पका है। तो पूरे टिप्स को फॉलो करके बनाएं तो आपकी भी बिरयानी ऐसे ही टेस्टी बनेगी इंशाल्लाह। तो इसके लिए देखिए मैंने 2 किलो मटन ले लिया है और इसमें 2 tablespoon ginger garlic paste, 1 tablespoon green chilli paste जो कि फ्रोज़न है वो मैंने ऐड किया। नमक ऐड करेंगे, नमक सिर्फ गोश्त के हिसाब से ऐड करना है। और इसमें 1 टीस्पून, अ, Turmeric powder यानी कि हल्दी ऐड करेंगे और 2 टीस्पून Red chilli powder. मैं Green chilli paste और Red chilli powder दोनों ऐड कर रही हूँ। अगर आप एक ही ऐड करना चाहते हैं यानी सिर्फ Red chilli powder ऐड करना चाहते हैं तो 1 tablespoon Red chilli powder add कर दें। और देखिए हाफ टी स्पून Garam masala powder. Garam masala powder की रेसिपी मेरे चैनल पे है, चेक कर लें। और ये जो है ये Raw Papaya paste है, ये मैंने फ्रो-, फ्रीज करके रखा है, तो ये मैं 2 टीस्पून ऐड कर रही हूँ। तो जो हैदराबादी कच्चे गोश्त की बिरयानी की रेसिपी है उसके लिए ये मस्ट है Raw Papaya paste, नहीं तो गोश्त गलेगा नहीं, तो ये ज़रूर ऐड करें। तो मुझे जल्दी मिलता नहीं है तो मैं जब भी मिलता है तो इसे फ्रीज़ कर देती हूँ। और जो ग्रीन चिल्ली है वो भी फ्रीज़ ही है, बाद में ये मैरिनेशन में ग-, डिफ्रॉस्ट हो जाएगी दो भी। और देखिए हाफ टी क्वार्टर टी स्पून मैं इसमें इलायची पाउडर ऐड कर रही हूँ। और अब हम इसमें दही ऐड करेंगे। तो सारे मेजरमेंट्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूँगी। तो 500 ग्राम मैं इसमें curd यानी कि दही ऐड कर रही हूँ। और <clears throat> ये दही जो है वो ताज़ी लेनी चाहिए, इससे बिरयानी अच्छी बनेगी। और गोश्त और राइस की क्वांटिटी आपने सेम लेनी है, यानी 2 किलो गोश्त है तो 2 किलो ही राइस लेंगे तो बहुत अच्छी बनती है बिरयानी। अब देखिए इसमें मैंने 2 नींबू का रस ऐड कर दिया। ये जो नींबू है वो मीडियम साइज़ का है, अगर आपका नींबू जो आप यूज़ कर रहे हैं बड़ा हो साइज़ में तो एक ही डालें। अब देखिए मैंने 500 ग्राम के करीब ऑयल गरम किया है क्योंकि प्याज हम इसमें फ्राई करेंगे। 6 बड़े मीडियम साइज़ की डली, बिग टू मीडियम साइज़ की डली को बिल्कुल थिनली स्लाइस किया है मैंने। आपने एक साइज़ की प्याज को फ्राई करना है और सारा टाइम आपने फुल रखनी है स्टोव की फ्लेम। और इसे इस तरह से देखिए गोल्डन होने तक फ्राई करना है, इसे कंटिन्यूस स्टर करना है, नहीं तो प्याज सही से फ्राई नहीं होगी। अब देखिए फ्राई हो गई है प्याज। मैंने कैमरा ऑन, ऑन होने तक थोड़ी सी डार्क लग रही है लेकिन उतनी ज़्यादा नहीं हुई है। स्टोव की फ्लेम फौरी बंद कर देनी है और सारी प्याज को हमें प्लेट में निकाल कर फ़ैन के नीचे ठंडे होने के लिए रख देंगे। इससे कुकिंग भी रुक जाएगी और प्याज क्रिस्पी हो जाएगी। और ये गरम गरम ऑयल जो है हमारा प्याज का वो हम गोश्त पे ऐड करेंगे। तो मैंने इससे पहले भी आपसे बताया है कि दम बिरयानी का ये एसेंशियल स्टेप है, तो ये ज़रूर करें, इससे गोश्त गलने में मदद मिलती है। और इसमें मैंने खूब सारा कोरिएंडर लीफ और मिंट लीफ को चॉप करके ऐड कर दिया है। यहाँ पे हमारा Mutton Marination कंप्लीट हो गया है। एक घंटे के लिए अब हम इसको रख देंगे। और साथ में जो हमने प्याज को फ़ैन में रखा था, देखिए कितनी क्रिस्पी हो गई, इसकी आवाज़ सुन सकते हैं। इसे हम अच्छे से क्रश करेंगे और थ्री फोर्थ हम इसमें ऐड करेंगे, यानी कि वन फोर्थ हम इसमें से बचा लेंगे, बाद में दम में यूज़ करेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमारा Mutton Marination कंप्लीट हो गया है। कम से कम एक घंटे के लिए आप गोश्त को मैरिनेट होने के लिए रख दें, नहीं तो जो सारे फ्लेवर्स है वो गोश्त में नहीं आएंगे। ज़्यादा टाइम है तो दो घंटे के लिए भी रख सकते हैं आप, और Raw Papaya paste नहीं है तो तीन घंटे रखना होगा कम से कम। अब देखिए दो लीटर, दो किलो राइस है तो इसके लिए चार लीटर मैंने पानी गर्म किया। इसमें दो बे लीफ, चार आठ इलायची, आठ लौंग, हाफ टी स्पून शाहजीरा, दो इंच की सिनेमन स्टिक और खूब सारा कोरिएंडर लीफ, मिंट लीफ और नमक ऐड करेंगे। और नमक जो है वो सिर्फ राइस के लिए ऐड करना है, क्योंकि आप देखने कि मैंने राई गोश्त में गोश्त का नमक ऐड किया है। ये देखिए दम के लिए मैंने तैयारी कर ली है। सैफरन भिगाया है दस से बारह दूध में, घी और नींबू का रस। तो देखिए अब बॉईल हो गया है पानी। तो अब हम इसमें दो किलो राइस जो हमने धो के मैंने पहले से रखे थे, ये प्रीमियम क्वालिटी के लॉन्ग ग्रेन Basmati राइस है। इससे जो बिरयानी का टेस्ट है, फ्लेवर है, वो बहुत अच्छा आता है और लुक भी बहुत अच्छा है। तो कोशिश करें कि आप प्रीमियम क्वालिटी का Basmati राइस यूज़ करें। जैसे ही इसमें बॉईल आ गया है, मैंने स्टोव की फ्लेम बिल्कुल कम कर दी है और हाफ राइस हम स्ट्रेन कर देंगे, यानी कि हाफ राइस का पानी निकाल लेंगे और जो राइस है हम इसमें हाफ राइस जो है वो गोश्त पर ऐड करेंगे। तो आइडिया ये है कि थोड़े कम पके हुए चावल जो है वो गोश्त के ऊपर रहेंगे और ज़्यादा पके हुए चावल की लेयर ऊपर रहेगी, तो इससे चावल बराबर यूनिफॉर्मली पकेंगे। अब इसमें थोड़े से कोरिएंडर लीफ और जो तली हुई प्याज बची हुई है वो मैं इसमें ऐड कर दूंगी। मैं ऊपर पे ज़्यादा प्याज नहीं डालती, मसाले में ही डाल देती हूँ। अब देखिए जो बाकी का राइस था मैंने उसका भी पानी सारा ड्रेन कर दिया है और ये बिल्कुल जल्दी जल्दी करना चाहिए, नहीं तो चावल पूरे गल जाएंगे। और चावल <coughs> स्ट्रेन करके मैं इसमें ऐड करके इसमें मैंने लेवल कर दिया है चावलों को। अब हम इसमें फ्राइड अनियन ऐड करेंगे, यानी कि तली हुई प्याज बची हुई जितनी भी है डाल दें। अब देखिए जिस तरह से मैंने बताया था सैफरन यानी कि ज़ाफ़रान मैंने दूध में भिगा के रखा था, ये भी एसेंशियल पार्ट है Hyderabadi biryani के फ्लेवर। अगर आप चाहते हैं करेक्ट आए तो ये ज़रूर डालें। इसमें थोड़ा सा कोतमीर पुदीना ऐड करेंगे और देखिए थोड़ा सा तेल बचा हुआ था कढ़ाई में तो मैंने वो भी इसमें ऐड कर दिया है। <coughs> दो नींबू का रस निकाल लेंगे और इसमें ऐड करेंगे और ये नींबू का रस भी मीडियम साइज़ के नींबू का है। और 50 ग्राम मैं इसमें घी ऐड कर रही हूँ, तो घी की भी बहुत अच्छी खुशबू आती है बिरयानी में। जो बिरयानी का फ्लेवर है वो Hyderabadi biryani का घी से भी अच्छा आता है, तो वो भी ऐड करें। और ऑरेंज फूड कलर के तीन पिंच मैंने दूर दूर इसके ऐड किए हैं, क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा कलर नहीं रखना है। अब सारा प्रोसेस हो गया है। स्टोव की फ्लेम फुल कर देंगे और कुछ इस पर वज़न रख के हम इसको 15 से 20 मिनट के लिए दम दे देंगे। 10 मिनट के लिए पहले फुल फ्लेम रखें और 10 मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पर दम दे दें। यहाँ पर कैमरा हट गया है, मैंने देखा नहीं था। बिरयानी बिल्कुल दम हो गई है, देख सकते हैं आप कितनी खिले खिले चावल बने हैं और गोश्त भी बहुत ही अच्छे सॉफ्ट हुआ है क्योंकि हमने Raw Papaya लगाया था। और इसका देखिए तोड़कर मैं आपको बताती हूँ कितना अच्छा पका है मटन और इसका फ्लेवर कलर बिल्कुल वैसे ही आया है जैसे कि आप हैदराबादी होटल्स में, रेस्टोरेंट्स में खाते हैं। तो ज़रूर ये बिरयानी सारे टिप्स को फॉलो करके बनाएं।
बिरयानी हमारी बन गई है, तो चलिए अब हम Dahi Ki Chutney बना लेंगे। तो Dahi Ki Chutney बनाने के लिए 500 ग्राम दही है मेरे पास में। इसके अंदर मैं डाल रही हूँ 2 टीस्पून पिसी हुई हरी मिर्ची। जो शादियों में Dahi Ki Chutney होती है मैं उसकी रेसिपी शेयर कर रही हूँ। साथ में मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हाफ बंच कोथमीर और क्वार्टर बंच यानी कि पाव बंच मैं पुदीना ऐड कर रही हूँ। दो प्याज है कटे हुए, एक खीरा है और एक कैरेट है। खीरा और कैरेट ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डालें वरना स्किप कर सकते हैं। और नमक ऐड कर देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। बहुत ही आसान है ये चटनी और बहुत ही हेल्दी क्योंकि इसमें वेजिटेबल्स हैं। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे और सर्व कर देंगे बिरयानी के साथ में। अगर आप बिरयानी के साथ में मिर्चियों का सालन जो सर्व किया जाता है हैदराबाद में बनाना चाहते हैं तो उसका लिंक शेयर कर दूंगी, तो आप वो भी देख सकते हैं। तो अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा पानी ऐड कर दें, वरना हैदराबादी शादियों में तो ये गाढ़ी ही सर्व की जाती है। तो चलिए बिरयानी और Dahi Ki Chutney दोनों तैयार है, दोनों को सर्व कर देंगे। ईद पर मेरी ये दोनों रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए और अपना फीडबैक मुझसे ज़रूर शेयर कीजिए। देख सकते हैं आप ये बिरयानी कितनी अच्छी बनी है। साथ में ईद पर बनाने के लिए शीर खुरमा की रेसिपी है और चिकन बिरयानी की रेसिपीज़ भी मेरे चैनल पे अपलोडेड है, चेक कर लीजिए। Thanks for watching.